नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Knowledge Buzzz और आज के वीडियो में हम बात करेंगे GS Pointer सामान्य अध्ययन घटना चक्र के बारे में। और ये काफ़ी अच्छा बुक है, इसमें देख सकते हैं कौन कौन से टॉपिक को कवर किया गया है। इतिहास, राज्य व्यवस्था, सामान्य भूगोल, कृषि विज्ञान, पर्यावरण, आर्थिक सामाजिक विकास और यूपी का भी कुछ स्ट्रेटे कुछ पॉइंट को कवर किया गया है। तो ये बुक कुल मिला के अगर हम बोले तो बहुत अच्छा है। इसमें आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, लगभग सभी exam के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और ये आपको रिवाइज बहुत अच्छा करवाएगा। मैं आप लोगों को बोलूँगा कि अगर आप रात में जब भी सोते हैं तो रात में सोने से पहले एक घंटा इस बुक को टॉपिक वाइज स्टडी कीजिए, एक एक टॉपिक को एक कुछ याद कीजिए आप, क्योंकि यहाँ से भी काफ़ी क्वेश्चन आने वाले हैं ntpc और SSC के exam में। ntpc में तो आपको देखने को मिलेगा ही इस बुक से। और इस बुक का दाम आप देख सकते हैं दो सौ चालीस रुपये एम आर पी है और यहाँ पे आपको लगभग तीस परसेंट का डिस्काउंट मिल सकता है, थर्टी परसेंट का डिस्काउंट मिल सकता है, मतलब ये एक सौ अस्सी, एक सौ सत्तर के आसपास आपको ये बुक मिल जाएगा। कंटेंट के बारे में अगर हम बात करें इसके, तो यहाँ देखिएगा टॉपिक है, सभी टॉपिक को कवर किया गया है, जिसमें देखिएगा हिस्ट्री है, मध्यकालीन है, आधुनिक हिस्ट्री है, भारतीय राज्य व्यवस्था है, भारत का भूगोल है, विश्व भूगोल है, कृषि है, भौतिक विज्ञान है और रसायन विज्ञान, पर्यावरण, जीव विज्ञान, आर्थिक और उत्तर प्रदेश के कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट भी इसमें दिए गए हैं, बट ये सभी exam के लिए अप्लीकेबल है। अब देखिए यहाँ पे वन लीनियर फॉर्म में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन दिया है। जैसे एक क्वेश्चन मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ, जैसे पहला यहाँ देखिएगा क्वेश्चन देख सकते हैं यहाँ पे, एक ही कब्र में तीन मानव कंकाल मिले, कहाँ पे, दम दम दमा में से, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन आपको दिख जाएंगे यहाँ पे और सभी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है। इसमें जो साइंस है वो काफ़ी अच्छा मुझे लगा, भौतिक विज्ञान जैसे दो सौ पाँच में चलते हैं तो क्वेश्चन काफ़ी अच्छे से लिखा हुआ है, ठीक है। यहाँ देखिएगा ज्योग्राफी में हर एक टॉपिक को, छोटे छोटे टॉपिक को यहाँ कवर किया गया है, तो आपका ऐसा एक भी टॉपिक नहीं होगा जो बचेगा। इस बुक से मुझे लगता है कि आप लोगों को रिवीजन करने के लिए ये बुक होना चाहिए। बहुत पतला सा बुक है और सभी सब्जेक्ट इसमें कैरी हो जा रहे हैं, मतलब सभी सब्जेक्ट इसमें आ जा रहे हैं और इसको कैरी करना बहुत ज़्यादा आसान है। इस बुक को आप आसानी से इसको यूज कर सकते हैं, ज़्यादा भारी बुक नहीं है, पतला सा बुक है और बहुत अच्छे से सभी क्वेश्चन को यहाँ कवर किया गया। तो घटना चक्र का जो पूर्वावलोकन आप लेते हैं उससे अच्छा मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा कि ये बुक होना चाहिए आपके पास है। घटना चक्र का जो Railway SSC का gk आता है वो ले लीजिए प्रीवियस ईयर का, उसके बाद इसे इस बुक को ले सकते हैं, ठीक है। ये बुक आपको रिवीजन बहुत अच्छा करवाएगा, ये बुक से आपको रिवीजन बहुत अच्छे से होगा। लूसेंट हो और इस बुक से भी आप रिवीजन कर सकते हैं। दो बुक आपके पास होना चाहिए, लूसेंट आप थ्योरी पढ़िए, इस बुक से वन लीनियर के फॉर्म में इसको रिवीजन कीजिए, ठीक है। या फिर घटना चक्र ले लिए, उसे भी आप ले सकते हैं।
देखिए बहुत अच्छे तरीके से साइंस के भी हर एक टॉपिक को, छोटे छोटे टॉपिक को कवर किया गया है और ऐसे मुझे नहीं दिखा किसी बुक में और इस इतने अच्छे तरीके से हर एक टॉपिक को कवर किया गया है। यहाँ पे खास बात यह है कि सभी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है, तो एक भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आपके छूटने वाले नहीं है और ये बुक बहुत ज़्यादा उपयोगी साबित होने वाला है। अगर आप Railway और SSC की तैयारी कर रहे हैं तो ये बुक होना चाहिए, या पीसीएस की भी तैयारी कर रहे हैं तो ये बुक आपके पास होना चाहिए, ठीक है ना, क्योंकि आपको जल्दी से रिवीजन दे देगा और रात में आप एक टॉनिक के जैसा इस बुक को यूज कर सकते हैं, रिमाइंडर के जैसा, मतलब रिवीजन के लिए आप इसको यूज कर सकते हैं, रिमाइंड करने के लिए एक एक टॉपिक को एक एक दिन आप तैयार कर सकते हैं। तो कुल मिला के ये बुक मुझे दोस्तों बहुत अच्छा लगा, हर एक टॉपिक को बहुत अच्छे तरीके से वन लीनियर फॉर्म में लिखा हुआ है। और मैं सिर्फ ये नहीं बोलूँगा कि इस बुक से ही आपका तैयारी होगा, ये बुक आपको रिवीजन देगा। सोने से पहले इसको जरूर पढ़िए आप, और दिन में आप थ्योरी अच्छे से देख लीजिए, लूसेंट या किसी भी बुक से, क्राउन से भी देख सकते हैं, क्राउन पे भी मैंने वीडियो वीडियो बनाया हुआ है। कोई एक बुक होना चाहिए, लूसेंट या फिर क्राउन, उससे आप थ्योरी कवर कीजिए। उसके बाद वन लीनियर के फॉर्म में रात में इसको रिवीजन कीजिए और बीच में आप दिन का जो समय होता है उसमें मैथ्स रीजनिंग को तैयार कीजिए, तो इससे आपका सारा चीज़ अच्छे से तैयार हो जाएगा। तो बहुत अच्छा, बहुत उपयोगी बुक ये साबित होने वाला है आपके exam के लिए, ठीक है। तो अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करके चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। आशा करता हूँ कि आज का दिन आप लोग का काफ़ी अच्छा रहे और कोई भी डाउट होगा, किसी और बुक के बारे में रिव्यू चाहिए होगा तो मुझे कमेंट करके बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो को ये पे ख़त्म करते हैं, अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you.